नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn news today channel पर हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है, वही जानकारी दी जाती है जो पूर्णतः सही और सटीक होती है। आज है 16 November, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात करेंगे टॉप न्यूज़ के बारे में। UP triple S C PET भर्ती परीक्षा आपने दिया, वैलिडिटी उसकी अक्टूबर माह में समाप्त। अब आपके जहन में एक सवाल था कि वैलिडिटी बढ़ेगी या नहीं, तो वैलिडिटी बढ़ा दी गई है, कई चैनलों के माध्यम से आपको बताया गया होगा। लेकिन वैलिडिटी क्यों बढ़ाई गई, क्या नई भर्तियों का अब रास्ता साफ हो गया है? जब तक वैलिडिटी बढ़ाई गई है क्या उससे पहले नई भर्तियां आएंगी? पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। पीईटी रिजल्ट पर ग्रहण लग गया है। पीईटी रिजल्ट इस वर्ष नहीं आएगा, जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है। किस तारीख तक वो आएगा इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। UP pcs j जिस भर्ती का आपको लंबे समय से इंतजार है, जैसा कि आपको मालूम होगा इस चैनल के माध्यम से बताया गया था कि भर्ती आएगी। कुछ लोगों ने कहा कि 2023 मार्च में आएगी, आ, अप्रैल में आएगी। मैं आपको बता दूं भर्ती कब आएगी। जब अध्याचन प्राप्त हो जाता है, कोई विसंगति नहीं रह जाती है, तो भर्ती का विज्ञापन आयोग के माध्यम से जारी कर दिया जाता है। देखिए, सारी विसंगति दूर है, पूरा काम हो चुका है, अब विज्ञापन निकालना है। विज्ञापन कब तक आएगा, कितने पदों पर आएगा, इस वीडियो में बताऊंगा। सत्तानवे हज़ार नई शिक्षक भर्ती, bpsc 67th result और ro aro notification को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। उससे पहले आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं, लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं, आपका सपना है sarkari naukari, आप sarkari naukari पाकर अपने सपने को साकार करना चाहते हैं, आपके पास इतनी पूंजी नहीं है कि किसी शहर में जाकर किसी अच्छे कोचिंग संस्थान में एडमिशन लेकर आप तैयारी कर पाएँ। अच्छे कोचिंग संस्थान में जाने का मतलब है कि अच्छा पैसा। अगर आपको कम पैसे में बेहतर तैयारी मिल जाए, आपको कम पैसे में इतना अच्छा स्टडी मटेरियल मिल जाए जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए, आपके नंबर इंक्रीज हो जाए, तो इससे बेहतर कुछ हो सकता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, अफसर की अग्नि परीक्षा सेल लगा हुआ है। इस सेल के माध्यम से 600 भर्ती परीक्षाओं की तैयारी मात्र आप 270 रुपये में एक साल कर सकते हैं। 600 भर्ती परीक्षा कम नहीं होता है, जिसमें विभिन्न भर्ती परीक्षाओं का जिक्र होगा, यूनिक प्रश्न होंगे, तिरालीस हज़ार प्लस मॉक टेस्ट होगा, चौदह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर का पेपर होगा, 12 भाषाओं में होगा। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, अब तक 20 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं। 399 वाला 270 में तभी आपको मिलेगा जब आप आरसीएन कूपन कोड का यूज करेंगे। आरसीएन कूपन कोड का यूज करेंगे, आप इसे परचेज करेंगे और एक साल 600 भर्ती परीक्षाओं की तैयारी आप कर पाएंगे। इसलिए अभी जाकर इसे परचेज कर लें।
देर ना करें, ऑफर चल रहा है। अगर आपको मोटे रकम देने से बचना है, किसी कोचिंग संस्थान में जाकर समय बर्बाद करने से बचना है, तो भैया इसे परचेज करेंगे। दो सौ सत्तर रुपया छः सौ भर्ती परीक्षा, छः सौ भर्ती परीक्षा में दो सौ सत्तर का भाग दे दिए, एक भर्ती परीक्षा की तारीख कितने रुपए में हो रहा है आप खुद जान सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आरसीएन कूपन कोड का यूज करके ही परचेज करें, जिससे आपको भारी डिस्काउंट मिल सके। पहली खबर के बारे में बात करेंगे। पहली खबर यूपी ट्रिपल एस सी पीटी 2021 की वैलिडिटी को लेकर है, जो कि बढ़ा दिया गया है। आपको मालूम होगा इसके पहले कयास लगाए जा रहे थे कि वैलिडिटी बढ़ा दी जाएगी। क्या वैलिडिटी बढ़ाने से नई भर्तियां आएंगी? क्या वैलिडिटी बढ़ाने से नई भर्तियों का रास्ता साफ हो गया है? वैलिडिटी क्यों बढ़ाई गई है? पूरी जानकारी विस्तार से समझाऊंगा, तो आइए समझ लेते हैं। जैसा कि आज के समाचार पत्र में आप लोगों ने पढ़ा होगा, आपको मालूम होना चाहिए अगर भर्ती परीक्षा परिणाम समय से आ जाता तो वैलिडिटी बढ़ाने की आवश्यकता नहीं होती। जब किसी परीक्षा की तिथि निर्धारित होती है, उसे पुनः पोस्टपोन किया जाता है, दोबारा परीक्षा तिथि घोषित की जाती है तो समय ज़्यादा लग जाता है, जिसके कारण इस तरह के कार्य करने पड़ते हैं। आठ जनवरी तक वैलिडिटी को बढ़ाया गया है। अब आपके जहन में सवाल होगा, क्या नई भर्ती का रास्ता साफ हो गया? तो मैं आपको बता दूं, राज्य सरकार ने प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 यानी कि पीईटी पेट वालों को बड़ी राहत दी है। उनकी वैधता अवधि को बढ़ाकर 8 जनवरी 2023 तक या पीटी 2022 का परिणाम आने तक के लिए मान्य कर दिया गया है। इससे हाल ही में समूह गा के तीन विज्ञापनों के कुल 1416 पदों पर भर्ती में आवेदन के लिए इन्हें पात्र मान लिया गया है। मेन मकसद था जो भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है उसमें ये वैलिड रहे, क्योंकि जब पीटी की वैलिड, वैलिडिटी समाप्त हो जाएगी तो इनकी भी वैलिडिटी समाप्त हो जाएगी, यानी कि ये आवेदन करेंगे लेकिन मान्य नहीं होंगे। इसलिए आवेदन की अंतिम तिथि जो है 27 अक्टूबर से ज़्यादा थी, तो मजबूरन पीटी 2021 की वैलिडिटी इनको बढ़ानी पड़ी। अगर सरकार चाहे तो एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट सहित अन्य भर्तियों का विज्ञापन भी पीटी 2021 के अंतर्गत जारी कर सकती है, अगर चाहे। नहीं चाहेगी तो नहीं आएगा। वैसे संभावनाएं कम है कि पीटी 2021 के अंतर्गत भर्ती आए। अगर आ जाता है तो यह आपका भाग्य होगा। मात्र जो आवेदन हो रहे हैं उसमें प्रतियोगी छात्र वैलिड रहें, आवेदन कर सके, इसलिए पीटी 2021 की वैलिडिटी 8 जनवरी 2023 तक बढ़ाई गई है। अब बातों को समझ गए होंगे, इससे ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं है। अगली अपडेट पीटी रिजल्ट को लेकर है। अब पीटी रिजल्ट कब आएगा तो मैं आपको बता दूं, ना नवंबर में आएगा ना दिसंबर में आएगा। पीटी रिजल्ट सीधे जनवरी के दूसरे पखवाड़े में जारी किया जाएगा। तो अभी आपको वेट करना है दूसरे पखवाड़े तक का। जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई, दूसरे पखवाड़े में पीटी का रिजल्ट आएगा, उससे पहले नहीं आएगा, उससे आगे हो सकता है।
तो पीईटी रिजल्ट के, के इंतजार में बैठे जितने भी प्रतियोगी छात्र हैं, जिन्हें ऑथेंटिक जानकारी थी और या जिन्हें ऑथेंटिक जानकारी चाहिए थी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पीईटी रिजल्ट 15 जनवरी के पहले नहीं आएगा, 15 जनवरी के बाद आएगा, उससे भी आगे हो सकता है। इसलिए आपको अब दिसंबर में वेट नहीं करना चाहिए। उससे पहले संभवतः हो सकता है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाए। बात समझ रहे हैं? आगे कोई अपडेट मिलता है तो मैं आपको अवश्य दूंगा। फिर एक बार सुन लीजिए, UP triple S C PET result 15 जनवरी के बाद आने की संभावना है, उससे पहले आने की संभावना नहीं है। अगली खबर यूपी pcs j को लेकर है। दोस्तों, यूपी pcs j भर्ती का विज्ञापन जारी होने वाला है। इस महीने तो उम्मीद थोड़ा कम लग रहा है, लेकिन अगले महीने तक आपको विज्ञापन देखने को मिल सकता है। इस महीने भी आ सकता है, अगर बैठक हो गया तो विज्ञापन आ जाएगा। अब कितने पदों पर आएगा तो मैं आपको बता दूं, दो सौ उन्यासी पद के करीब uttar pradesh लोक सेवा आयोग को pcs j का अधियाचन प्राप्त हुआ है। अभी पद और इंक्रीज भी हो सकते हैं, डिस्क्रीज होने की संभावना कम है, इंक्रीज होने की संभावना ज़्यादा है, तो अभी अधियाचन और प्राप्त हो सकते हैं। इसी के इंतजार में थोड़ा विलंब हुआ क्योंकि पद पहले बहुत कम थे, अब पद इंक्रीज हो गए हैं, दो सौ उन्यासी के करीब हो गए हैं। अभी यह और प्लस हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ा वेट करने की आवश्यकता है। इस महीने इंड और अगले महीने की वेट करिए, हो सकता है कि आपका विज्ञापन आपके समक्ष हो। वैसे विज्ञापन pcs j के आएगा और जो मैं आपको बता रहा हूँ दो सौ उन्यासी पद राइट पद है, अभी पद और इंक्रीज हो सकते हैं। अगली अपडेट है सत्तानवे हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। सत्तानवे हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग चल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आज के समाचार पत्र में लिखा हुआ है कि प्रदेश में रिक्त पदों पर भर्ती की मांग, युवा मंच के बैनर तले छात्रों ने सिविल लाइंस में धरना स्थल पर किया प्रदर्शन। दोस्तों, बावन हजार प्राथमिक, बावन हजार पुलिस भर्ती और प्राथमिक विद्यालयों में सत्तानवे हजार पदों पर विज्ञापन जारी करने का वादा विगत वर्षों में सरकार ने किया, लेकिन अब तक सरकार के द्वारा उस वादे को पूरा नहीं किया गया। वादा खिलाफी की गई। वादा खिलाफी के बारे में सरकार को बताने, सरकार को चेतावनी देने को लेकर अभ्यर्थियों के द्वारा, प्रतियोगी छात्रों के द्वारा प्रदर्शन किया गया। कई भर्तियां लंबित हैं, कई भर्तियों का विज्ञापन जारी होना था, कई भर्तियों के लिए वादा किया गया था जो कि सरकार के द्वारा पूरा नहीं किया गया। प्रदेश के विभिन्न विभागों में रिक्त पदों पर भर्ती के लिए मंगलवार को प्रतियोगी छात्रों ने आवाज बुलंद की। युवा मंच के बैनर तले सिविल लाइंस में धरना स्थल पर प्रदर्शन कर विज्ञापन जारी करने की मांग की। साथ ही मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को संबोधित ज्ञापन एसीएम द्वितीय को दिया।
क्या युवाओं की बात मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तक पहुंचती है? मैं आपको स्पष्ट बताना चाहता हूं, नहीं पहुंच पाती है, आगे ही दबा दिया जाता है। और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आएगा 2023। वैसे मुझे जो जानकारी है कि जुलाई के पहले, जुलाई के बाद आने की संभावना दिख रही है। जब तक यूपी टेट नहीं होगा तब तक आपको नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती देखने को नहीं मिलेगी। साथ साथ यह भी बताना चाहता हूँ कि छब्बीस हज़ार कुछ पदों पर जो पुलिस भर्ती आने वाली है उसका भी रास्ता लगभग लगभग साफ है। विज्ञापन कब आएगा शाम तक मैं आपको बताऊंगा, कितना समय और लग सकता है। अगली अपडेट है bpsc को लेकर। bpsc सड़सठवीं का रिजल्ट अब जारी कर दिया जाएगा। मंगलवार को रिजल्ट पूर्णतः तैयार हो गया। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जा रही है। bpsc सड़सठवीं का रिजल्ट अब आएगा। आप दो से तीन दिन वेट करिए, आपका रिजल्ट आपके समक्ष होगा। इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले आपको बताया गया था कि नवंबर के थर्ड वीक में आपको bpsc सड़सठवीं का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अड़सठवीं का नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपका रिजल्ट मंगलवार को तैयार हो गया है। बस दो दिन और वेट करिए, आज से काउंटडाउन शुरू है, दो दिन वेट करिए, आपका रिजल्ट आपके समक्ष होगा। अगली update R O A R O notification को लेकर है। R O A R O notification कब तक जारी किया जाएगा, आपके जहन में एक सवाल है। तो मैं आप सभी से बताना चाहता हूं कि R O A R O notification नए साल पर जारी किया जाएगा, यानी कि आपको जनवरी फरवरी टू मार्च तक वेट करना पड़ सकता है। तो मैं आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी देता रहता हूँ। इसी प्रकार की सही सटीक जानकारी के लिए इस चैनल का परिवार बनने के लिए आपको समय समय पर जानकारी मिले, वही जानकारी मिले जो सही हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। विभिन्न प्रकार की जानकारी दी जाती है, ऐसा नहीं कि भर्ती परीक्षाओं से संबंधित केवल जानकारी दी जाती है, जो भी जानकारी सही होती है आप तक पहुंचा दिया जाता है इस चैनल के माध्यम से। तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, टेलीग्राम पर जाइए, RCN news today search करिए, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और यूट्यूब चैनल आपके समक्ष है। जय हिंद, जय भारत, नमस्ते।